बिना दाल को भिगोए आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग की दाल का हलवा। बहुत ही स्वाद ये बनकर तैयार होता है, यकीन मानिए, और बहुत जल्दी भी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम ले रहे हैं मूंग की दाल। कोई भी कप या कटोरी ले लीजिए, उसी से ही हमें सारी चीज़ें नापनी है। एक कप मूंग की दाल हमने ली है, जिसे हम दो से तीन बार बहुत अच्छे से धो लेंगे। आप चाहें तो बोल में इसे धो लें दो तीन बार और उसके बाद छलनी में निकाल लें। छलनी में हमें इसलिए निकालना होता है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी ये टपक रहा है वो टपकना रुक जाए। तो 10 मिनट के लिए मैं इसे छलनी में ही छोड़ रही हूँ। 10 मिनट के बाद यहाँ पर मैंने एक पैन गरम किया है, लो से मीडियम फ्लेम रखेंगे और ये जो दाल है उसे डाल देंगे हम इस पैन में। अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि दाल को हमें भूनना है। तो स्टार्टिंग में क्या होगा कि ये थोड़ी थोड़ी सी चिपकेगी पैन से, इसलिए क्योंकि इसमें पानी है, मॉइस्चर है, लेकिन धीरे धीरे करके इसका मॉइस्चर निकल जाएगा और ये बहुत ही खिली खिली सी हो जाएगी। लेकिन जैसे ये खिली खिली हो जाएगी, ये देखिए खिली खिली सी हो गई है, पानी इसका हट गया है। हमें इसे इस रंग तक, इस कलर तक भूनना है, हमें इसे ब्राउन कलर तक भूनते रहना है लगातार, लेकिन फ्लेम जो है लो से मीडियम पर ही रहेगा। जैसे ये कलर आ जाएगा हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे, पूरी तरीके से इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। सेम पैन में मैं दूध भी गर्म कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने दो कप दूध लिया है, एक कप दाल लिया है, दो कप हम यहाँ पर दूध का ले रहे हैं। इसमें मैं थोड़ा सा केसर डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, वरना आप स्किप कर दीजिए। इसे मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पर दूध को गर्म करेंगे। दूध कच्चा है तो उसे उबाल लीजिए और अगर उबला हुआ है तो बस उसे एक बार गर्म कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने दूध को गर्म कर दिया है। तो बस अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे रख देंगे हम साइड में। और चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पर जो हमारी दाल है वो भी ठंडी हो गई है। तो दाल को हम डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में और इसे हम पीस लेंगे। अब दाल को हमें दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो मिक्सी को आप पल्स मोड पर चलाइए, यानी कि चलाइए बंद कीजिए, चलाइए बंद कीजिए, ऐसे पाँच सात बार आप करेंगे तो आपको ऐसा टेक्सचर मिल जाएगा। हाथ लगाएंगे दाल को तो ऐसे सूजी की तरह लगेगी आपको, थोड़ा दरदरा लगेगा। बस इस पॉइंट तक ही हमें दाल को पीसना है। चलिए अब हम बनाते हैं हलवा, जिसके लिए यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैंने घी का ले लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू और बादाम ले लिए हैं, जितने पसंद हो उतने लीजिए। आप इसमें अखरोट और पिस्ता भी ले सकते हैं, ये आपका चॉइस है, लेकिन मैंने सिर्फ काजू और बादाम लिए हैं। लो फ्लेम पर हम इन्हें भून लेंगे। करीब एक से दो मिनट तक मैंने इनको भूना है। उसके बाद मैं इसमें दस पंद्रह किशमिश डाल रही हूँ। किशमिश को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस पंद्रह सेकंड का ही टाइम लगता है। तो बस इसे इसी तरीके से लगातार चलाएंगे।
10-15 सेकंड में किशमिश जो है वो फूल जाएगी। तो इस पॉइंट तक ही हमें इसे भूनना है। उसके बाद हम जो ये ड्राई फ्रूट्स हैं उन्हें अलग से किसी प्लेट में बाहर निकाल देंगे और साइड में रख देंगे। अब ये जो पैन है इसमें मैं आधा कप घी और डालूंगी, यानी कि जितना हमने दाल लिया था उसका आधा हमें घी लेना है। घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा हम इसमें दाल डाल देंगे जो हमने पीस कर रखी हुई थी। फ्लेम को रखेंगे एकदम लो पर और इसे मिक्स करेंगे। सिर्फ एक बार मिक्स करना है करीब एक मिनट के लिए। दाल पकी हुई है तो बस घी के साथ उसे मिलाना ही है, पकाने की ज़रूरत तो है ही नहीं। तो देखिए दाल को हमने इस तरीके से चलाते हुए लगभग लगभग एक मिनट के लिए मिक्स कर दिया है। जैसे ये मिक्स हो जाएगी इसमें मैं गर्म पानी डाल रही हूँ एक चौथाई कप। जब गर्म पानी डालें फ्लेम को एकदम लो करें और थोड़े से आप भी दूर रहें क्योंकि भाप आती है। मैंने फ्लेम लो कर दिया था इसलिए बहुत तेज़ भाप नहीं आई। जैसे ही गर्म पानी डालकर मिक्स करेंगे जो दाल के दाने हैं वो फूल जाएंगे, देखिए इस तरीके से। तो वो बहुत ही अच्छा टेक्सचर जो है हलवे का वो आएगा सिर्फ इस वाले ट्रिक से। तो आप गर्म पानी डालें लेकिन फ्लेम को लो रखें। जैसे ये मिक्स हो जाएगा उसके बाद जो दूध हमने गर्म करके रखा था केसर के साथ में वो पूरा का पूरा हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद में चीनी एक कप डालेंगे, यानी जितना दाल लिया था उतनी ही हमें चीनी भी लेनी है। फ्लेम को रखेंगे हम मीडियम पर, इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये जो गुठलियाँ बन रही है आप जैसे जैसे चलाते जाएंगे ये जो गुठलियाँ हैं वो ख़त्म होती जाएंगी, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। बस अब हमारा काम इतना है कि हमें इसे लगातार इसी तरीके से चलाते रहना है। धीरे धीरे करके जो दूध है वो सूखता जाएगा, दाल जो है वो इस तरीके से गाढ़ी होती जाएगी। लेकिन अभी हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि जो घी है वो रिलीज़ नहीं हो जाता और ये जो मिक्सचर है दाल का ये पैन को छोड़ने नहीं लग जाता। घी रिलीज़ करने के लिए थोड़े से घी की रिक्वायरमेंट होती है, तो एक चम्मच घी इस पॉइंट पर मैंने और डाला है। इसे मिक्स करेंगे और ये देखिए लगभग लगभग पाँच से सात मिनट मैंने इसे और चलाया, घी रिलीज़ हो गया है। दाल का टेक्सचर आप देख सकते हैं हलवे का कि किस तरीके से एकदम चेंज हो गया है और कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो बस इस पॉइंट पर अब हम क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, पकाने की ज़रूरत नहीं, हलवा हमारा तैयार है। अब हम यहाँ पर इलायची पाउडर डाल रहे हैं और जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे थे वो इसमें हम डाल देंगे। बस हम इसे मिक्स कर देंगे बहुत अच्छे से और हमारा मूंग की दाल का हलवा जो है वो गर्मा-गर्म बनकर तैयार है। इसे एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।